Bihar में जातिगत जनगणना के आंकड़े जारी होने के बाद विपक्ष लगातार पूरे देश में जाति आधारित गणना की मांग उठा रहा है। इसी बीच बीजेपी के नेता और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जातीय जनगणना को लेकर विपक्ष को निशाने पर लिया है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मृति समारोह में अपने भाषण के दौरान CM yogi adityanath ने कहा कि चुनाव के दौरान विपक्ष को जातियाँ याद आती हैं, जबकि चार साल वे निष्क्रिय रहते हैं।
चार पाँच राज्यों के चुनाव होने जा रहे हैं और विपक्षी दलों में ऐसी भगदड़ मची हुई है। चुनाव आते हैं तो इनको तब लोक कल्याण याद आता है, तब गरीब कल्याण याद आता है, तब जातियाँ याद आती हैं। चार साढ़े चार वर्षीय लोग चुपचाप सोए रहते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने तो ये सभी कार्य समयबद्ध तरीके से पूरे देश के अंदर बिना भेदभाव के सभी लोगों तक उपलब्ध कराने का कार्य किया है।
देश भर में जातीय जनगणना को लेकर जारी बहस के बीच हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला का बयान भी सामने आया है। गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला ने कहा है कि समाज को बांटकर लोकतंत्र को मजबूत नहीं बनाया जा सकता।
तो समाज को बांट करके कभी भी लोकतंत्र को सशक्त नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए मेरा यह मानना है कि पूरी तौर पर समाज को जोड़ करके ही किया जाए। इस नाते मैं इसको कह सकता हूं कि जो राम मनोहर लोहिया ने कहा था कि जाति तोड़ो दाम बांधो, आज आवश्यकता इसी की है दाम बांधने की, जिसमें महंगाई कम हो रही है, जीडीपी आपकी बढ़ रही है। लोकतंत्र में इस अमृत काल में आज पूरा विश्व भारत की तरफ देख रहा है और भारत में रहने वाले कुछ लोग भारत को तोड़ने का काम कर रहे हैं। इस नाते मैंने उसको कहा और मुझे लगता है कि भारत को जोड़ना चाहिए। इनकी पुस्तक भी जागृति के द्वारा भारत को जोड़ने का काम।
उधर दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी के मुखिया और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने जातीय जनगणना को लेकर अपनी मांग जारी रखी है। उन्होंने 12 अक्टूबर को लखनऊ में कहा कि जातीय जनगणना हमारे समाज को जोड़ेगी। जो जातियां पीछे रह गई थीं, जिन्हें अभी तक सम्मान और अधिकार नहीं दिया गया है, और जो लोग ऐसा सोचते हैं उनकी जनसंख्या अधिक है, लेकिन उन्हें उसके अनुरूप कुछ नहीं मिल रहा है। मुझे लगता है कि जाति आधारित जनगणना हमारे समाज को एकीकृत करेगी, इससे सभी जातियों को अधिकार और सम्मान मिलेगा। बता दें कि बिहार में जातीय गणना के सर्वे आंकड़े जारी होने के बाद अखिलेश यादव लगातार जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं। इससे पहले अखिलेश यादव ने बिहार सरकार के जातिगत सर्वे के आंकड़े जारी करने का स्वागत करते हुए भी बीजेपी सरकार पर तंज कसा था।